हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है माइनक्राफ्ट की एक और नई वीडियो में। और इस वीडियो के अंदर हम ट्राई करने वाले हैं माइनक्राफ्ट के वायरल tiktok hack. और सभी tiktok hack एक से बढ़कर एक होने वाले हैं, तो आप किसी भी tiktok hack को मिस मत कर देना। गाइस ये tiktok hack तो बहुत ही गजब का होने वाला है, आप इसको एक बार ट्राई करके जरूर देखना।
तो
इसके लिए सबसे पहले आपको आर्मर स्टैंड लेना है और ग्राउंड पर आपको एक आर्मर स्टैंड रख देना है। इसके बाजू में आपको एक आर्मर स्टैंड कुछ इस तरह से रख देना है, then एक और आर्मर स्टैंड इस तरह से, और लास्ट वाला भी यहाँ पर रख देना है। तो ऐसे करके आपको टोटल चार आर्मर स्टैंड को रख देना है। Then सभी आर्मर स्टैंड के हाथ में आपको एक एक टारगेट ब्लॉक को रख देना है। जैसे ही आप सभी टारगेट ब्लॉक को रख दोगे, आप देखोगे कि हमारी स्वास्तिक की डिजाइन बनकर तैयार है, जिसे कि हम स्वातिया भी बोलते हैं। अब इन आर्मर स्टैंड को छुपाने के लिए हम इसके ऊपर इनविजिबिलिटी का पोर्शन फेंक देते हैं, जिससे कि हमारे आर्मर स्टैंड गायब हो जाएंगे। अरे एक आर्मर स्टैंड तो वापस से आ गया, चलो कोई बात नहीं, दोबारा से मैं इसके ऊपर पोर्शन को फेंक देता हूँ। तो गाइस अब आप देख सकते हैं कि हमारे सभी आर्मर स्टैंड गायब हो चुके हैं और हमारा जो स्वास्तिक की डिजाइन है ना, बहुत ही अमेजिंग दिखाई दे रही है। तो गाइस ये एक सिंपल सा बिल्ड हैक था जिसे आप बना सकते हैं आराम से। चलते हैं हमारे नेक्स्ट tiktok hack को बनाने के लिए। गाइस हमारा जो नंबर फोर हैक है ना, ये तो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। अगर कभी अचानक से आपकी फाइट हो जाए और अगर आपने आर्मर नहीं पहना हुआ है, इस tiktok hack का यूज करके आप अपने आर्मर को तुरंत ही पहन सकते हो। इसे बनाने के लिए आपको सबसे पहले डिस्पेंसर लेना है और तीन तीन डिस्पेंसर एक दूसरे के सामने कुछ इस तरह से रख देना है। और सभी डिस्पेंसर के अंदर आपको उस आर्मर का एक एक पीस रख देना है जिस आर्मर को आप पहनना चाहते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर डायमंड के आर्मर को पहनना चाहता हूँ, तो मैंने डायमंड के आर्मर का एक एक पीस इन डिस्पेंसर के अंदर रख दिया है। साथ में मैंने शील्ड और एक शॉर्ट को भी रख दिया है। इसके बाद हमें प्रेशर प्लेट लेनी है और इन डिस्पेंसर के सेंटर में आपको तीन प्रेशर प्लेट को लगा देना है। अब जैसे ही आप इन प्रेशर प्लेट के ऊपर से गुजरोगे, आप ऑटोमेटिक इस आर्मर सूट को पहन लोगे। सो गाइस आपने देखा ना, मैंने कितनी आसानी से आर्मर सूट को पहन लिया है। रुको मैं आपको एक और बार इसे ट्राई करके दिखा देता हूँ और इस बार मैं आपको इसे थर्ड पर्सन मोड में ट्राई करके दिखाने वाला हूँ। सो गाइस आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसके अंदर से आ रहा हूँ, हमारा कैरेक्टर ऑटोमेटिक इस आर्मर के सूट को पहनता जा रहा है। सो गाइस अगर आपको ये tiktok hack पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इससे आगे के हैक तो इससे भी मस्त होने वाले हैं। चलते हैं हमारे अगले tiktok hack को बनाने के लिए। सो गाइस हमारा जो नंबर थ्री हैक है ना, ये तो इतना आसान है कि इसे एक छोटा बच्चा भी बना सकता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्वार्ट्ज स्लैब ग्राउंड पर रख देना है। Then आपको ब्रिज डोर लेना है और इसे स्लैब के पीछे की तरफ कुछ इस तरह से लगा देना है। आगे आपको ब्रिज ट्रैप डोर लेना है और स्लैब के दोनों साइड आपको एक एक ट्रैप डोर को लगाकर इसे ऑन कर देना है और लास्ट में आपको इसके सेंटर में एक व्हाइट बैनर लगा देना है। सो गाइस हमारी रियलिस्टिक चेयर बनकर तैयार हो चुकी है। इस चेयर को आप डेकोरेशन के लिए अपने हाउस में बना सकते हैं। सच बताना बहुत सिंपल बिल्ड हैक था ना ये। तो गाइस आप चलते हैं हमारे नेक्स्ट tiktok hack को बनाने के लिए। हमारे नंबर टू बिल्ड हैक को बनाने के लिए आपको डायमंड ब्लॉक लेना है और ग्राउंड पर आपको चार ब्लॉक को जिस तरह से लगाकर एक प्लेटफॉर्म बना लेना है। Then इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको एक आर्मर स्टैंड रख देना है और इस आर्मर स्टैंड को आपको डायमंड का फुल सेट पहना देना है। अब इस आर्मर स्टैंड को हमको इस प्लेटफॉर्म के सेंटर में लाना है, तो इसके लिए हम पिस्टन का यूज करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर कुछ वॉल को लगा देते हैं जिससे कि हमारा आर्मर स्टैंड आगे ना निकल जाए। अब हम यहाँ पर रेगुलर पिस्टन को लगाते हैं जिसका फेस आर्मर स्टैंड की साइड होना चाहिए और रेजिस्टेंस ब्लॉक लगाकर इस पिस्टन को एक्टिवेट कर देते हैं, जिससे कि हमारा आर्मर स्टैंड इस साइड खिसक जाएगा। अब हमें इसके पीछे की तरफ भी एक पिस्टन को लगा देना और इसका फेस भी आर्मर स्टैंड की साइड होना चाहिए और इसे भी एक्टिवेट कर देना है। सो गाइस हमारा आर्मर स्टैंड आगे की तरफ जा चुका है, लेकिन अभी आर्मर स्टैंड पूरा सेंटर में नहीं आया, तो मैं दोबारा से यहाँ पर पिस्टन लगाकर इसे एक्टिवेट कर देता हूँ, जिससे कि हमारा आर्मर स्टैंड सेंटर में आ जाए। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारा जो आर्मर स्टैंड है सेंटर में आ चुका है। अब हमें इस आर्मर स्टैंड के ऊपर ग्लास का एक प्लेटफॉर्म बनाना है, तो इसके लिए मैंने पीछे की तरफ ग्लास को लगा दिया है और आगे यहाँ पर चार ग्लास को लगाकर एक प्लेटफॉर्म बना लेता हूँ और बाकी के गिलास को हटा देते हैं। इस गिलास वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको दो दो रेगुलर पिस्टन को रख देना है। अब सेंटर वाले पिस्टन को आपको हटा देना है और उनकी जगह पर आपको वापस से पिस्टन लगा देना है, लेकिन इनका फेस नीचे की तरफ होना चाहिए।
नेक्स्ट
आपको ऊपर वाले पिस्टन को हटा देना है और उनकी जगह पर रेजिस्टेंस ब्लॉक को लगाकर पिस्टन को एक्टिवेट कर देना है। पिस्टन एक्टिवेट कर देने के बाद आपको रेजिस्टेंस ब्लॉक को हटा देना है और नीचे आना है और पिस्टन के नीचे आपको वापस से चारों साइड से एक एक ग्लास ब्लॉक को और लगा देना है। अब आपको दोबारा से इन पिस्टन को एक्टिवेट करना है, इसके लिए वापस से आपको चार रेजिस्टेंस ब्लॉक को लगा देना है। पिस्टन एक्टिवेट हो जाने के बाद आपको सभी रेजिस्टेंस ब्लॉक और पिस्टन दोनों को हटा देना है। सो गाइस हमारा टिकटॉक हैक बनकर तैयार है। इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि हमारा डायमंड का आर्मर सूट ग्लास के अंदर रखा हुआ है।
इस
टिकटॉक हैक को आप डेकोरेशन के लिए भी यूज कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं हमारे अगले टिकटॉक हैक को बनाने के लिए। गाइस हमारा जो नंबर वन टिकटॉक है ना, ये तो बहुत खतरनाक होने वाला है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको रिस्पॉन एंकर रखना है और इसके अंदर चार ग्लो स्टोन लगा देना है। इसके बाद इसके राइट साइड में आपको एक आर्मर स्टैंड रख देना है। इस आर्मर स्टैंड के हाथ में आपको एक क्राइंग ऑब्सीडियन ब्लॉक को रख देना है और आर्मर स्टैंड को आपको स्टीव का हेड पहना देना है। साथ ही इस आर्मर स्टैंड को आपको अपनी पसंद का कोई भी आर्मर सूट पहना देना है। इस आर्मर स्टैंड के राइट साइड में आपको एक रेगुलर पिस्टन लगा देना है, जिसका फेस आर्मर स्टैंड की साइड ही होना चाहिए।
इस
Then इस पिस्टन को आपको रेजिस्टेंस ब्लॉक से एक्टिवेट कर देना है।
इस
पिस्टन एक्टिवेट हो जाने के बाद आपको रेजिस्टेंस ब्लॉक और पिस्टन दोनों को हटा देना है। लास्ट में आपको इस आर्मर स्टैंड का पोज कुछ इस तरह से सेट कर देना है। तो गाइस हमारा टिकटॉक हैक बनकर कंप्लीट हो चुका है। गाइस इस टिकटॉक हैक को देखकर ऐसा लग रहा है कि हमारा स्टीव है ना रिस्पॉन एंकर के अंदर कुछ पका रहा हो। गाइस ये वाला हैक देखने में कितना मस्त और अमेजिंग लग रहा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये टिकटॉक हैक। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और आप सब्सक्राइब तो करते नहीं हो फिर भी मैं बोल देता हूँ कि गाइस प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then take care and bye bye.